हेलो गाइज मैं हुसानिय और आप देख रहे हैं हार्डवे माना तो आज हम लोग बिल्ड करने वाले हैं इंटल 12400 के साथ एक PC जो होपफुली एक लाग रुपए के अंदर हो क्या होने वाला है और मझे यह भी नहीं आडिया कि इस PC बिल्ड को कैसे खतम करेंगे लेकिन जो भी हो आप लोग के इन्फोर्मेशन पूरी मलने वाले कि एक लाग रुपए के आसपास आप कैसा बिल्ड कर सकते हैं और इस PC बिल्ड में जनरली तो मतलब बज़ट कॉंपोने जनरली तो बिना किसी देखें लेट्स तो इस केस की कुर्बाने के बाद हम लोग बागी पार्ट को इंडिव करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास हमारे इंटल के शादी का कर और यह है इंटल का 12-4 तो यह हैं इंटल का i5-12400 जो मेरे खाल से कुछ सबसे बेस्ट प्रोसेस इंट भी हो गया लेकिन अब देखो सुनों भात ऐसी है कि 5600 बहुत लेट आया है ठीक है और उसका प्राइस जनरली हाय है फिलाल जो मैंने अभी तक सुने है तो मेरे खाल था कि यह जादा बेटर आप्शन है तो हम लोग MSI का मैग B60 M Mota Wi-Fi उसकरने वाला है जो मुझे सम जो भी कुछ बताऊंगा आप यहीं समय लेना कि मैं DDR4 वाले सिस्टम की बात करें ठीक है अच्छा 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 मदर बोड़ है और SSG इस पीसी बड़ के लिए मैं रेकरमेंट करूंगा अप्रोक्सिमेटली 500 जीबी के आसपास की आपको 5000 रुपे मैं चल काफी होते हैं अब लोगोंने क्या करना है जादे जादा वैलोड एंड बेक दूजा के गाले देने मावन की ठीक है इसके लिए कुछ और काम करना लिए तो बात करते हैं की बिकॉस राम के बारे हैं भूल के थे 30,000 रुपे की राम एक लाग रुपे वाले PC बिल्ड के लिए और अगर आपको फिर भी खरीद नी यह इस दे किंग्स फ्यूरी जो में रिखालते कुछ मार्गें वे सबसे सथी डीडिया 5 रैम में से एक है तो अभी बात करते हैं तो पावर के लिए एक्चली मैसेच मुझे भी नहीं पता था कि अम ने यह कब लॉच्ट कि पावर सप्ला मैग A550 BN प्राइस वाटसब बे मैसेच किया और चेक भी नहीं किया और यह है 80 प्लस ब्रॉंज एट साढ़े तीन हजार रुपए कि है कुलर में देखो हमारे बस सच मता तो काफी जाद ऑप्शन है छोटा सा एर कुलर लगा तब ही चल जाता है इन फैक इस टॉप कुलर इसका प्राइस होने वाले अप्रोक्सिमितली 7000 के आसपास का 240 मिली मिली मिटर और इन वन कूलर है इसमें दो पंक है बड़े इंपोर्टेंट फैक्टर गी सबसे बड़े एक कॉंपनेंट की सबसे जरूरी कॉंपनेंट की वह है जीप्यों जहांबे हम लोग थोड़ी धोकादारी करने वाले इस प्राइसेंज के लिए एक लाग रुपय के आसपास के लिए अभी जो प्राइस चल रहे है अगर हमने इस वीडियो में 3060 Ti जो हमारे पास विलार अवेलेबल है वो शोग कर दिया तो मेंभी वर्ड वार फोर शोड़े जाए बिकॉस हमारे पास सिफ भी का 3060 Ti फिलाल अफिलेबल है यहां पे मैं एडिटिंग के जादू से लिख देता हूं 3060 Ti और अड अज्यूम कर में जो अलड़ी तपा हो चुका है यह है MSI का एक नया केस दिस दो फॉर्ज 111 और यह एजी फैंस होगे साथ आता है मैश के साथ आता है बहुत अच्छा केस है मैंने बहुत सालों पेले इसको रिवियू किया था इन नेम आफ फॉर्ज 100 आर बहुत दूर रहते थे पराने पुराने स्टूडियोस बनाते थे वहां हमने इसका रिवियू किया था जिसे मेरी बहुत ही गंदी मूच्छे थी वह बीडियो प्लीज जाकर मैं चेक करना केस अच्छा है अच्छा अच्छा फ्रेम है आगास हमने सारे पार्ट से इंट्रिडू कर लिए हार्ड नहीं होने जगा पीसी प्रॉपरली बूट हो जाए तो सालों से चलिया इप था को हम लोग चेंज नहीं करने वाले और हम लोग शुरुआत करने वाले पीसी बिल्ड के विद अधर बात ऐसी है कि यह मदबोर आया था इससे प्रॉड़म थी ठीक है अगर आप कभी फ्यू तो आपके आपके अधर बॉड़ी एफट यह पर एक चोटा दागा पड़ा है इसको हमें निकालना है किसी तरीके से तो बीसी बिल्ड सुरू करने से पहले हमें एक्चिली सॉकेट को क्लीन करना पड़े का बढ़ा है वह पर एक धागा पड़ा है मैं अब ध्यान लिया मै तो बाद ऐसी है मुझे नहीं पता कि यह थर्मल पेस्ट है या क्या है कि प्रोसेसर इंस्टॉल अम लोग कर देते हैं देखी जाएगी जो होगा। होफुफुली पीसी ओन हो जाए यह नहीं निकलने वाला अंटिल अनलस मैं सीजिसली पिंस को बेंड कर दो बाद चांस पीसी ओन होता है तो वीडियो महीं पर खतम हो जाएगी प्रोसेसर इंस्टॉल करने का ताइम आद बस होड़ गरो कि आपका हाथ नाग आपे लाद स्यादा कुछ नहीं होता मैं आपकी तरफ देखते भी पीसी प्रोसेसर इंस्टॉल कर सकता हो कोई प्रॉल्म हो जाने का तरीका बहुत ही सिंपल होता है बस इतना पता होना चाहिए कि दब्बा कैसे खोलते है जोड़ा नहीं होता था पहले है मैं सब्सक्राइब की मदबवोट्स में बहुत अची चीजित हो था कि उन्होंने पहले से मैंशन किया था कौन से स्लोट से राम भरनी है तो अपने हैसाब से कल्कुलेशन कर लिया है तो हमारी राम इंस्टॉल हो गई है ठीक है हम लोग SSD अभी इंस्टॉल कर लेते हैं मैं वैसे हमेशे हमेशे रेक्मेंड करता हूँ SSD हमेशे सार्टी में इंस्टॉल कर लो रेजन यह वाई ग्राफिक साड वर लग गया ना अंटे अपने मदबोर पे सारा समान इंस्टॉल करना है तो केस समने राते हैं केस होफुली ठीक हो आपको दिख रहा हूँ पूरा फ्रेमें में ठीक है काफी अच्छा केस है और इसके इसके बिल्ड कॉलिटी फॉर दर प्राइस काफी अच्छी है और इसके इसका जो ओवरॉल फीचर साट भी ठीक है मतलब तो अमने केस के स्टांडाव सोगा इंस्टॉल कर लिए मैं वैसे टिप देना चाहते हो जब भी आप ऐसे केस काम कर हो ना तो उसके साथ जो भी केबल मैंगों कर एक्सेसरी जाती उनको जरूर हमेशे संभाल कर रखना काम आती है फॉर्चिनेटली यह मदर बोर्ड का मेंग होने का बहुत अच्छा फायता है यह कि इसमें बिल्ट-इन आयो शील्ड आ जाती है और आपको वह सरदर्दी लि अच्छा मैंने अभी नोटिस किया है कि इस मदर बोर्ड का साथा पोड़ भी तूटा हुआ है तो किसी ने बहुत गलत काम कि इस मदर बोर्ड के साथ में चारी माँ ठीक मदर बोर्ड लगा देते है मदर बोर्ड स्कूरूस इसको आपको देखने के जरूत निए अधर फैन वगर अगरा तो कभी को आर उसकी केबल चुपाना बड़ा मुश्किल थो अगर आपके मदर बोर्ड पे कोई ऐसा हीट सिंक ना वी रम के उपर सेट इसे लॉट सो कर बने में या विर यह पर अच्छा का अगया पैं तो अब कर सकते हैं यहां पूरा वायर का ब मदर बोर्ड इंस्टॉल कर लिया केस में अब आर यह कूले इंस्टॉल करने की बस इतना रेकमेंट करूंगा अपना मैनुल पढ़ लेना इनकेस आपको नहीं बता था आपको रिव्यू करने के लिए प्रॉपर रिवार्ड देती है तो अगर आपके पास कोई अमेसर प्रड़क्ट है तो उसके डबे में जरूर जग करना हो आप एक क्यूर कोड़ा कुछ ASMR एक्सपीरेंस आपके लिए बादल बाहर करेंज रहे हैं यह लाइड जाने वाले जल्दी खतम करना बढ़ेंगा यह है लिक्विड कूलर के रिडिटर और यह आपके लिए कुछ थोड़ा सा ASMR एक्सपीरेंस करने के लिए और एक बात करते हैं तो हमने अपना लिक्विड कूलर इंस्टॉल के लिए अलमस्स सब कुछ माउंट वगरा भी कर लिए अब बार यह इंजेक्शन लगाने की और यह में थमल पेस लगाने की बाय डिफॉल्ट जो आती है थमल पेस वही उस करने वाले मैं त बात गाना करों टॉछ फाइं अपना को दॉटर फिलेंटी हैं अगर घ्यां अगर नहीं निकाला जैसे अब देखी सकते हैं शायद शायद देखी रहोगा तो काफी बड़ा वो इंस्टॉल ले करेंगे तो शायद पीसी ओन नहीं होगा पावर सप्ला हमारी नॉन मॉडिलर लेकिन जादर चिंता करने के वाली बात नहीं है बिपॉस इसके जो केबल्स है वो फ्लैट ब्लैक केबल्स है अचा कमेंट्स पे आप बताना मैग का फुल फॉर्म क्या होते ह इस वीडियो के लाइव होने के तीन सेकेंड के जवाब दे देगा मैक का फुल फॉर्म क्या होते है उसको मेलेगा MSI का Creator Z690 गिफ्ट ठीक है जो दो हजार डॉलर का है मैंने अपने जिन्दकी में इतने भी पावर सप्लाइज पीसी बनाए है उनमें मैं सिर्फ दो स्कूल चल जाते हैं तो अभी हमारे दो काम रहे गया तो अभी हमें सर्फ जीप्यू इंस्टॉल करना के बल मैंने शुरू करनी है और जीप्यू जैसे आप लोगों को पता है हमारा बहुत ही अथेंटिक थर्टी सिक्सिक्टिया है वाई यॉजयां क्यांखे वाई सॉरी तो भाई अभी समय आचुका है उस प्रथा का जिसको कही लोग पसंद नहीं करते और मैं बात कर रहा हूं केबल मैंट की और अगर वह इंसान मझे मिल गया ना जिसने ये केबल का डिजाइन अप्रूव प्रूव प्रूव पता निसे जब क्या अगर अधर करो हम लोग दिखाने के लिए है नि दोस्तों महर्बान कददान हमारा पीसी बिल्ट कंप्लीर हो चुका है हमारी केवल मैंने मैंने मैनेजमेंट कंप्लीर हो चुकी है और समने स्टार्टिंग में देखा था मदरबोर के अलड़ी लगी हुई थी अच्छी खासी हम लोग पीसी के बार आज है को बिल्कुल अल्मोस्ट सीम्लस था जो भी कॉम्पनेंस उनमेंसे कुछ के रिव्यू जमा अलड़ी का चुका हूं आप जाकर चेक कर सकते हैं बहुत अच्छे कॉम्पनेंस है वर्थ लमनी जीप्यो पर्फॉर्मेंस और या फिसी प्रफॉर्मेंस और बहुत ही अ आई, स्वेट हमारा बिल्ड फाइनली कंप्लीट हो जुक है इस वीडियो है तीसरी बार फाइनली वोल रहूं और नहीं अट लिस ताइम एट वस कंप्लीटली फाइन और अमने बूट करके दिकला विंडोस पर सब कुछ रहा है सब ड्राइवर्स वगरा लोड हो चुके थे अच्छा चल रहा है इस वीडियो वस नोट वरी सीरिस एंड वी एक्सेप्टेट हमारा सीरिस करने का बहुत अधा मोटिव नहीं था बिकाउज एंवसरी के जाथ और अल्मोस्ट एक घंटे लंबी सीरिस वीडियो की हुए अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाते हैं तो जरूर आप हमारे चैनल के मेंबर बन सकते हैं क्लिकिंग जॉइन बटन डाउन बिलो लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने स्वादों सकते हैं मैं मिलूँगा आपको अगली बार तल देन बाई